प्रियंका कॉलेज से वापस घर जा रही होती है। वो अपने अमीर दोस्तों के साथ होती है।
प्रियंका, काफी दिन हो गए हैं, चलो आज हमारे साथ मूवी देखने चलो। यार मैं चलना तो चाहती हूँ, लेकिन अभी मैं चल नहीं सकती, मैं अपना पर्स अपने घर भूल आई हूँ। कोई बात नहीं यार, हम पैसे दे देंगे, चलो चलते हैं। नहीं यार, ऐसे अच्छा नहीं लगता, तुम सब मेरे दोस्त हो, मैं तुमसे पैसे नहीं ले सकती। अरे पागल लड़की, हम तुम्हारे दोस्त हैं तभी तो तुम्हारी मदद कर रहे हैं। चलो भी अब ड्रामे मत करो।
सभी के कहने पर प्रियंका उनकी बात मान जाती है और उनके साथ मूवी देखने का प्लान कर लेती है। लेकिन तभी पीछे से प्रियंका को उसकी बहन सलोनी आवाज लगाने लगती है।
प्रियंका, प्रियंका रुको, यहाँ कहाँ जा रही हो? घर नहीं चलना है क्या तुम्हें?
प्रियंका जब पीछे मुड़कर देखती है तो वो अपनी काली बहन को देखकर हैरान हो जाती है और अपने मन में सोचती है,
हे भगवान, इसको अभी आना था क्या? अभी तो मैं अपनी अमीर सहेलियों के साथ हूँ, ये मेरे बारे में क्या सोचेंगे कि मैं इस कल्लो माई की बहन हूँ।
प्रियंका अपनी सहेलियों के साथ जल्दी जल्दी वहां से जाने लगती है, जिसकी वजह से वो सलोनी को पीछे छोड़ देती है।
पता नहीं कहाँ इतनी जल्दी जल्दी में चली गई। अब मैं माँ को क्या कहूंगी कि मेरी बहन कहाँ गई है।
सलोनी परेशान होकर घर आ जाती है, जिसके बाद उसकी मां उससे पूछती है,
क्या हुआ, तुम्हारी बहन कहीं नजर नहीं आ रही? आज कॉलेज से तुम दोनों एक साथ नहीं आई हो क्या? वो दरअसल माँ, शायद प्रियंका की कोई एक्स्ट्रा क्लास हो गई होगी, इसलिए वह लेट हो गई थी और मैं उसे छोड़कर घर आ गई। बस कुछ देर में वो आ जाएगी। तुम्हें मैंने कितनी बार कहा है कि अपनी बहन को साथ में लेकर आया करो, लेकिन तुम हो कि सुनती ही नहीं हो।
सलोनी को पता था कि प्रियंका अपनी सहेलियों के साथ घूमने के लिए गई है, जिसकी वजह से वो जानबूझकर अपनी मां को झूठ बोलती है, जिससे प्रियंका को डांट न सुननी पड़े। वहीं दूसरी तरफ आते वक्त बारिश हो जाती है, जिसकी वजह से प्रियंका पूरी तरह भीग जाती है।
हे भगवान, मूवी देखने की वजह से मैं पूरी भीग गई हूँ, मेरी किताबें भी गीली हो गई हूँ। किसी भी तरह घर पहुंच जाऊं बस।
प्रियंका भीगते हुए घर आती है।
अरे मेरी बेटी, तू तो बारिश में भीग गई है, ये ले कपड़े बदल ले, नहीं तो तुझे सर्दी लग जाएगी।
प्रियंका को लगा था कि उर्मिला उसे डांटेगी, लेकिन वो उसे बहुत प्यार से सूखे कपड़े देती है, जिसकी वजह से प्रियंका खुश हो जाती है और कपड़े बदलकर अपने बिस्तर पर आकर लेट जाती है।
हे भगवान, मेरी किताबें भीग गईं, अब मैं पढ़ाई कैसे करूंगी?
प्रियंका ऐसे बोल ही रही थी कि तभी उसकी ये सारी बातें जमीन पर बैठी हुई सलोनी सुन लेती है और उससे कहती है,
प्रियंका, तुम चाहो तो मेरी किताब में पढ़ सकती हो। मुझे नहीं चाहिए तुम्हारी गंदी गंदी किताबें, अपनी गंदी किताबों को अपने पास ही रखो, तुम्हारी तरह काली कलूटी हैं तुम्हारी किताबें।
ये सुनकर सलोनी को बहुत बुरा लगता है। तभी उर्मिला प्रियंका से कहती है,
बेटी, अपनी बहन से ऐसी बात नहीं करते हैं, मैंने कितनी बार तुम्हें समझाया, तुम समझती ही नहीं हो। माँ, मैंने भी आपको कई बार समझाया है कि इसे समझा दो, बाहर रास्ते बीच में मुझे टोका ना करे।
बाहर रास्ते में, लेकिन सलोनी तो बोल रही थी कि तुम एक्स्ट्रा क्लास लगाकर आ रही हो। तुम कहाँ गई थी बेटी?
ये सुनते ही प्रियंका थोड़ी देर चुप हो जाती है।
अरे यार, अब मैं माँ को कैसे बताऊं मैं मूवी देखने गई थी।
प्रियंका ये सोचकर अपनी माँ से कहती है,
माँ मैं तो एक्स्ट्रा क्लास के लिए ही जा रही थी, तभी उसने मुझे आवाज लगाई थी और आप तो जानती हो ना पीछे से आवाज लगाना बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता। हाँ तू सही बोल रही है सलोनी, ऐसे पीछे से अपनी बहन को आवाज मत लगाया करो।
सलोनी ये सुनकर उदास हो जाती है।
ठीक है माँ, मैं नहीं लगाऊंगी आवाज।
सलोनी जमीन पर बैठकर पढ़ रही थी कि तभी छत से बारिश की बूंदें कमरे में टपकने लगती हैं और टपका उसकी किताबों पर भी आ जाता है।
अरे ये क्या, मेरी किताबों पर पानी गिर रहा है।
तभी सलोनी और प्रियंका के पिता दुर्गेश काम पर से वापस आ जाते हैं। अरे बारिश ने भी कमाल कर दिया, रुकने का नाम ही नहीं ले रही। बहुत देर तक मैं खड़ा रहा, लेकिन जब समय ज्यादा होने लगा तो मैं बारिश में भीगता हुआ वापस आ गया।
अजी आप अपने गीले कपड़े बदल लीजिए, नहीं तो बीमार पड़ जाओगे।
उर्मिला के कहने पर दुर्गेश अपने कपड़े बदल लेता है, जिसके बाद वो सूखे कपड़े पहनकर बैठ तो जाता है, लेकिन घर के अंदर जगह जगह पानी टपक रहा होता है। अरे सलोनी बेटा देखो, जगह जगह से पानी टपक रहा है। एक काम करो, जहां जहां पानी टपक रहा है वहां पर खाली बर्तन लगा दो, वरना ये पानी पूरे कमरे में फैल जाएगा।
ठीक है पिताजी।
सलोनी घर के कामों में लगी रहती है और फिर जहां पानी टपक रहा होता है वहां पर खाली बर्तन लगाने लगती है, जिसकी वजह से उसे अपनी पढ़ाई पर से कई बार उठना पड़ता है। इधर दुर्गेश अपनी गोरी बेटी को पढ़ाई करते हुए देख बहुत खुश होता है। <laughs> मेरी रानी बिटिया पढ़ लिख कर बहुत काबिल बनेगी।
पिताजी आपने ऐसे ही कपड़े बदल लिए, कम से कम नहा कर कपड़े बदलने चाहिए थे ना। आपके अंदर से बदबू आ रही है, आप मेरे बिस्तर से हट जाइए।
ओहो मेरी पढ़ी लिखी बिटिया, चार किताबें पढ़ते ही तुम्हें अपने माता पिता से बदबू आने लगती है। चलो भाई ठीक है, जाता हूं यहां से। दुर्गेश को बुरा तो लगता है, लेकिन वो अपनी बेटी से कुछ नहीं कहता। अब रात के समय सभी लोग सो जाते हैं, जहां पर सूखा होता है। वहां पर प्रियंका, दुर्गेश और उर्मिला सो रहे होते हैं, लेकिन तभी रात के समय उस जगह पर पानी टपकने लगता है, जिसकी वजह से सलोनी की आंख खुल जाती है।
अरे अरे ये क्या पानी टपक रहा है? माँ पिताजी देखिए आपके ऊपर पानी गिर रहा है, जरा यहाँ से हट जाइए।
अब पूरे कमरे में सिर्फ एक कोना ही बचा था जहां पर पानी टपक नहीं रहा था। वो था प्रियंका के बेड के बराबर वाली जगह, जहां पर सलोनी अपने माता पिता का बिस्तर कर देती है।
माँ पिताजी बारिश का पानी यहाँ नहीं टपक रहा, आप दोनों यहाँ पर सो जाइए। और बेटी तुम कहाँ सोओगी? मैं नीचे कहीं सो जाऊंगी, आप आराम से सो जाइए।
सलोनी ऐसा कहकर अपने माता पिता को सुला देती है, लेकिन वो सारी रात जहां पानी टपक रहा होता है वहां बर्तन ही लगाती रहती है। आधी रात के समय जब उर्मिला की आंखें खुलती हैं तो वो अपनी काली बेटी की आंखें लाल और थकी हुई हालत में उसे देखकर अपनी गोरी बेटी से कहती है,
सुनो प्रियंका, अपने बिस्तर पर अपनी बहन को सुला लो, देखो वो बेचारी कितनी परेशान हो रही है। सारी रात हो गई, वह एक बार भी नहीं सोई। उसकी आंखें देखो लाल हो रही है नींद की वजह से। माँ, मेरे बिस्तर पर कोई नहीं सोएगा, ये बेड मेरा है और यहाँ पर मैं सोऊंगी, बस मैं इस काली कलूटी को अपने बिस्तर पर नहीं सुलाने वाली। बेटी तुम गोरी हो तो क्या हुआ, अपनी बहन के काले रंग की वजह से इस तरह बर्ताव नहीं करते। कोई बात नहीं माँ, उसे सोने दीजिए आराम से, आप भी सो जाइए, मुझे कोई परेशानी नहीं है।
सलोनी के इतना कहने पर उर्मिला चुप हो जाती है और देखते ही देखते उसकी आंख लग जाती है। रात को कमरा काफी हद तक गीला हो चुका था और सलोनी भी बारिश के पानी में सारी रात भीगती रहती है, जिसकी वजह से सुबह तक उसको बुखार हो जाता है।
हे भगवान, ये क्या हो गया? देखो जी, हमारी बेटी को बुखार हो गया है। माँ मैं ठीक हूँ, मैं कॉलेज के लिए लेट हो रही हूँ, मैं जा रही हूँ।
उसके जाने के बाद दुर्गेश उर्मिला से कहता है, क्या करे, हमारी गोरी बेटी हमारी काली बेटी से बहुत नफरत करती है, लेकिन हम दोनों को ही कुछ नहीं कह सकते क्योंकि दोनों ही हमारी सगी बेटी हैं।
मैं तो सोच रही थी कि क्यों ना प्रियंका के बेड के ऊपर एक बेड और चढ़ा दे, तो वहां पर दो लोगों के सोने की जगह हो जाएगी।
हाँ, ये आइडिया तो अच्छा है, उसके लिए मुझे जंगल से लकड़ियां लेकर आनी होंगी। चलो फिर मैं जंगल जा रहा हूँ लकड़ियां काटने, उससे पहले मुझे कुछ खाने को दे दो। उर्मिला सूखी रोटी प्याज के साथ दुर्गेश को खाने को दे देती है। वो लोग गरीबी में जैसे तैसे गुजारा कर रहे थे। ऐसे ही दुर्गेश जंगल से जाकर लकड़ियां लेकर आता है और उन लकड़ियों से वो अपनी गोरी बेटी के बेड के ऊपर एक बेड और तैयार कर देता है। अब वो डबल बेड हो जाता है। जब सलोनी और प्रियंका अपनी कॉलेज से घर आती हैं तो वो उस बेड को देखकर हैरान हो जाती हैं।
ये किसने किया माँ, और क्यों किया? मेरे बेड के साथ छेड़छाड़ करने की जरूरत ही क्या थी? तुम दोनों बहनें आराम से सो जाना। तुम्हारी बहन के पास बिस्तर नहीं था, अब उसके पास भी एक बेड हो गया है। तुम नीचे सो जाना, तुम्हारी बहन सलोनी ऊपर सो जाएगी। वाह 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 वाह, कमाल की बात कर रही हो माँ, इस काली कलूटी को ऊपर सुलाने की बात कर रही हो और मुझे नीचे। ऐसा नहीं होगा, ये हमेशा मुझसे नीचे ही रहेगी, मैं ऊपर सोऊंगी।
प्रियंका ऐसा कहकर ऊपर वाले बेड पर जाकर सोती है और नीचे वाले पर सलोनी सो जाती है, जिसकी वजह से उसे रात को सोने में आराम मिलता है। लेकिन वहीं रात को बारिश का पानी उसके बेड के ऊपर गिरने लगता है। ऊपरी वाली जगह पर पानी टपकने की वजह से प्रियंका सारी रात सो नहीं पाती। उसकी ये परेशानी देखकर सलोनी उससे कहती है,
प्रियंका, अगर तुम चाहो तो यहाँ नीचे आकर सो सकती हो। मैं जानती हूँ तुम परेशान हो रही हो क्योंकि तुम्हारे बिस्तर पर पानी टपक रहा है। मैं फिर से ज़मीन पर सो जाऊंगी, मुझे ज़मीन पर सोने में कोई ऐतराज़ नहीं है।
सलोनी की ये बात सुनकर प्रियंका को अपनी गलती का एहसास होता है। वो जैसे ही नीचे उतरती है, अपनी काली बहन को गले से लगाकर रोते हुए कहती है,
तुम कितनी अच्छी हो, मैंने तुम्हारे साथ कितना बुरा बर्ताव किया और उसके बाद भी तुम मेरे साथ इतने अच्छे से बर्ताव करती हो। तुम भले ही काली हो लेकिन दिल की बहुत अच्छी हो। मुझे माफ़ कर दो मेरी बहन, आज के बाद मैं तुम्हारे साथ ऐसा बर्ताव कभी नहीं करूंगी।
प्रियंका का ये प्यार देखकर सलोनी बहुत खुश होती है। अब प्रियंका और सलोनी दोनों ही नीचे वाले बिस्तर पर सो जाते हैं, जिसकी वजह से वो रात को बारिश से बच जाते हैं। ऐसे ही कॉलेज खत्म होने के बाद दोनों बहनें नौकरी करके अपने घर की मरम्मत करवाती हैं, जिससे घर में पानी टपकना बंद हो जाता है और एक बड़ा सा बेड बनवाकर दोनों उस पर बहुत प्यार प्रेम से सोती हैं। अब दोनों एक दूसरे के साथ खुशी खुशी रहने लगती हैं। तो दोस्तों, देखा आपने? ये होता है एक बहन का दिल, जो अपनी गोरी बहन से बार बार ताने सुनने के बाद भी उसकी परेशानी देखकर पिघल गया। वहीं गोरी बहन को भी अपनी गलती का एहसास हुआ और दोनों एक साथ रहने लगी। तो दोस्तों, कैसी लगी हमारी काली गोरी बहन की ये कहानी? हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।